Hi, my name is Neeraj, welcome back to my YouTube channel. आज हम लोग बात करने वाले हैं कि एक एरे से कोई एलिमेंट अगर डिलीट करना हो तो हम लोग किस तरीके से करेंगे। मेरे पास एक एरे है वन थ्री फोर नाइन टू और उसमें से अगर मान लीजिए कि नाइन को हमको डिलीट करना हो तो किस तरीके से करेंगे, आपको सी शार्प में भी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं और JavaScript में भी हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देखते हैं कि क्या टेक्निक हम लोग यूज करते हैं। सबसे पहले जिस भी एलिमेंट को डिलीट करना हो उसका पोजीशन फाइंड करना होता है और उसके बाद रिप्लेस टेक्निक हम लोग यूज करते हैं। तो ये तो सिंपल सा जो लॉजिक मैंने लिखा है इसलिए लिखा है कि एग्जिस्टिंग जो एरे है उसको मैं प्रिंट करा के आपको दिखा सकूं। मैं विजुअल स्टूडियो में दिखाऊंगा भी और डिस्क्रिप्शन से गिट का भी लिंक आप ले सकते हैं। तो ये जो सिंपल सा इतना जो लॉजिक है इसलिए मैंने लिखा है कि इस एरे में जो करंट में डेटा है उसको मैं प्रिंट करा के दिखा दूं। ये जो दो लाइन हमने लिखा है, फाइंड एक एक वेरिएबल ले लिया नम टू रिमूव, मतलब किस नंबर को रिमूव करना है और करंट एरे का जो है लेंथ क्या है, इस चीज के लिए हमने लिया। और ये जो सेक्शन हमने लिखा हुआ है, हमने किस लिए लिखा हुआ है कि पोजीशन फाइंड करने के लिए। ये जो नाइन है किस पोजीशन पे, हम एरे पे लूप चला रहे हैं और जहां पे नाइन मैच कर जा रहा है वहां ब्रेक लगा दे रहे हैं, मतलब टर्मिनेट कर देना। इसका मतलब इस आई में उस नाइन का करंट पोजीशन हमारे पास मिल गया है। उसके बाद जो एक लूप हम लिखे हुए हैं, एक कंडीशन जो लगा हुआ है वो आई से स्टार्ट होता है, मतलब जहां पे हमारा एलिमेंट है जिसको डिलीट करना है वहीं से स्टार्ट होता है। और सिंपल डिलीट नाम का कोई चीज नहीं होता है, हम लोग क्या कर रहे हैं, सिंपल रिप्लेस करते हैं। रिप्लेस कैसे करते हैं, एरे पे लूप चलता है। मान लीजिए कि वन थ्री फोर नाइन टू, ठीक है, तो हमने पोजीशन फाइंड कर लिया यहाँ, तो यहाँ से एक लूप, ये जो लूप है यहीं से नाइन से स्टार्ट होता है और ये क्या करता है, नाइन वाले इंडेक्स में ये जो वैल्यू है टू, नाइन को टू से रिप्लेस कर देता है। ठीक है, सिंपल सा यही होता है। तो अगर आपको थ्री भी करना हो तो इसमें भी यही टेक्निक लगेगा, लूप चलेगा और उसके अप, वो जो करंट वैल्यू है अपने आगे वाले वैल्यू से रिप्लेस होती चली जाएगी। तो उससे क्या होगा, लास्ट में एक एक्स्ट्रा एरे बच जाता है जिसको हम लोगों ने ये लिखा हुआ एरे डॉट रिसाइज यूज करके उस लेंथ को कम कर दे रहे हैं, उस वैल्यू को हम लोग कम कर दे रहे हैं। तो सिंपल सा जो स्टेप है, बहुत इजी वर्ड में आपको बता रहा हूं। सबसे पहले उस एरे से उसका पोजीशन, जिस एलिमेंट को डिलीट करना है, रिमूव करना है, उसका पोजीशन फाइंड आउट कर लीजिए। उसके बाद ये रिप्लेस टेक्निक सिंपल सा यही मेन टेक्निक है, आपको स्क्रीन पे जो दिख रहा है यही मेन टेक्निक है जो रिप्लेस करता है। और लास्ट में एरे को रिसाइज कर दीजिए ताकि एक एक्स्ट्रा वैल्यू जो ऑलरेडी एरे में है, लास्ट वाली जो डुप्लीकेट है वो हट जाए। क्योंकि इस केस में क्या होगा, जो एरे बनेगा ऐसे बनेगा वन थ्री फोर टू टू, तो ये टू वाली जो है नाइन के जगह पे चली गई है, तो ये टू एक्स्ट्रा हो गई। तो इसको हम लोग कर रहे हैं इस इस वाले लाइन से एरे डॉट रिसाइज से, और फिर बाद में हमने एरे को प्रिंट करा दिया है। तो ये एक टेक्निक हो गई। दूसरी टेक्निक लिंक्यू के थ्रू हम लोग कर सकते हैं, ये सेम लॉजिक है प्रिंट कराने वाली। और उसके बाद हमने क्या किया, नम टू रिमूव, ये जो नाइन है पोजीशन ये जो नाइन है वो इसलिए है कि कौन सी वैल्यू है जिसको रिमूव करना है, और सिंपल सा एक क्वेरी होता है कि उसी एरे में सारे एरे को लाके फिल करा दो इसके अलावा, नम टू रिमूव के अलावा। तो ये सिंपल सा क्या करता है, लिंक क्वेरी जो है आ, इसको आसानी से कर देता है। तीसरा जो टेक्निक है सेम वही कस्टम टेक्निक, जो ये वाली टेक्निक आप लोगों को हम बता रहे थे वही टेक्निक हमने JavaScript में भी लिखी है। JavaScript में क्या कर रहे हैं, सिंपल सा ये एरे है, हमने बता दिया कि नाइन को रिमूव करना है। ये जो है मेरा इंडेक्स पोजीशन फाइंड करने का है, इसके थ्रू मैं पोजीशन फाइंड कर रहा हूँ, और सेम लॉजिक रिप्लेस वाला लॉजिक ये है, और ये जो है number dot length minus minus जो है उसके लेंथ को कम कर रहा है, और फिर मैंने इसको प्रिंट करा दिया। तो JavaScript का भी कोड आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाकी सी शार्प वाला जो कोड है उसके लिए आप लोग गिट पे जा सकते हैं। वीडियो से कितना समझ में आया उसके लिए आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। अगर विजुअल स्टूडियो में रन करा के दिखाने वाली बात है तो मैं आपको दिखा दूं कि हो क्या रहा है। ये रिमूव पहला मेथड है जिसमें कस्टम लॉजिक हमने यूज किया है, और ये दूसरा मेथड है जो हमने लिंक वाला यूज किया है। मैं दोनों रन करा के दिखाता हूं आपको। ये पहले वाली वैल्यू थी 13492, ये दूसरी वैल्यू है जिसमें 9 जो है रिमूव हो गया है। ये लिंक्यू वाला है जो पहले ये वैल्यू थी, बाद में ये वैल्यू हो गई। तो ये विजुअल स्टूडियो में मैंने आपको दिखा दिया। गिट से ये कोड ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और JavaScript में भी देख सकते हैं। ये वाला कोड मैंने जो लिखा हुआ है इसको क्लियर कर देते हैं। अगर इसको रन कराते हैं तो ये देखिए 1342। ठीक है, आप वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।